Hi friends, welcome to my new video. तो यहाँ पर देखिए आपका दिखा रहा है User Not Eligible, इसे आप ठीक कैसे कर सकते हैं। किसी में दिखाता है Page Not Eligible और किसी में दिखाता है User Not Eligible. तो आप इसको कैसे ठीक कर सकते हैं ये सारा डिटेल बताऊंगा। सबसे पहले आप अगर जहाँ इस वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक कर दें। अब आता है बात कि User Not Eligible कैसे दिखा रहा है और Page Not Eligible कैसे दिखा रहा है। तो यहाँ पर समझ लीजिए Page Not Eligible क्या होता है और User Not Eligible क्या होता है। तो सबसे पहले यहाँ पर अगर जहाँ आप किसी प्रोफाइल को प्रोफेशनल डैशबोर्ड में अगर जहाँ आप कन्वर्ट कर दिए हैं तो इसमें दिखाएगा User Not Eligible. तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर दिखा रहा है User Not Eligible. अगर जहाँ आप इसी पर प्रोफाइल के थ्रू अगर जहाँ पेज बनाए हैं तो उस पेज पर अगर जहाँ आपको अगर ये शो होता होगा तो दिखाएगा Page Not Eligible. तो सबसे पहले आप इसे जान लीजिए कैसे चेक करना है। और यहाँ पर सबसे पहले आपको आना है कि हम कैसे चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको थ्री डॉट पर आना है। थ्री डॉट पर आने के बाद आपको यहाँ दिखेगा हेल्प एंड सपोर्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद दिखेगा आपको सपोर्ट इनबॉक्स। ठीक, सपोर्ट इनबॉक्स जैसे दिखे यहाँ पर दिखेगा your alert. यहाँ पर देख लीजिए कि नो वायलेशंस, यहाँ पर कोई वायलेशंस नहीं है, तो भी क्यों दिखा रहा है ये ये इसे जानने के लिए यहाँ पर देखिए थ्री डॉट पर क्लिक किए और यहाँ पर प्रोफेशनल डैशबोर्ड पर टाइप कर दिए। ठीक, यहाँ पर आने के बाद आप अब आपको यहाँ पर देखना है, आपको आना है प्रोफाइल रिकमेंडेशन में। प्रोफाइल रिकमेंडेशन में आप जैसे आते हैं तो यहाँ पर आपको दिखेगा मोनेटाइजेशन का ऑप्शन है, उस पर आपको सिंपली सा टाइप करना है। अब जैसे आप टाइप करते हो तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ये देख सकते हैं तो नो मोनेटाइजेशन वायलेशन, यानी कि आपका जो मोनेटाइजेशन का क्राइटेरिया है इस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ा है, लेकिन फिर भी ये क्यों दिखा रहा है कि User Not Eligible, यानी कि जो यूज करने वाला है आईडी इस पर ये अभी एलिजिबल नहीं है। जिसे हम ठीक कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं you you may be able to earn money, यानी कि आप इससे अर्न मनी, कुछ टूल्स हैं यहाँ पर देखिए you may be able to earn money on some tools, यानी कुछ टूल्स हैं जिससे आप इस आईडी पर यानी प्रोफाइल पर आप इससे पैसे कमा सकते हैं। एंड मेरा नाम है फॉलो आवर्स पार्टनर मोनेटाइजेशन, लेकिन आपको पार्टनर मोनेटाइजेशन का आपको फोकस करना पड़ेगा, ध्यान देना पड़ेगा और उसके अकॉर्डिंग में अपने वीडियो को यानी कंटेंट को आपको अपलोड करने पड़ेंगे। ठीक, तो यहाँ पर आपको दिखा रहा है कि यानी User Not Eligible. यहाँ पर देखिए प्रोडक्ट इम्पैक्ट है जो स्टार है और सब्सक्रिप्शन है, मेरा इनेबल है और इनेबल के थ्रू मैं पैसे इससे कमा रहा हूँ। तो यहाँ पर इसे देखिए जो इसे ठीक कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर अगर जहाँ आपका कोई कंटेंट ऐसे कॉपी पेस्ट करते हैं तो उसे आपको सबसे पहले डिलीट करना है और डिलीट करने के बाद आप करना डिलीट करने के बाद आपको यहाँ पर अपना रियल कंटेंट अपलोड करना है और ये धीरे धीरे ऑटोमेटिक हट जाएगा। तो यहाँ पर मैं अपने पेज पर एक बार आ जाता हूँ, कैसे हटाना है ये भी बता देता हूँ। एक बार देखिए, इसे तो अपना प्रोफाइल हो गया, प्रोफाइल के थ्रू आप कैसे हटा सकते हैं, लेकिन अगर जहाँ आपको देखना है कि पेज पर आया है, पेज के थ्रू हम कैसे हटा सकते हैं, तो यहाँ पर देखिए आपको पेज स्टेटस पर गए और यहाँ पर दिखाई दे रहा है रिस्ट्रिक्शन मोनेटाइजेशन। तो यहाँ पर देखिए आपको दिखा रहा है कि monetization issue, you may be at risk for monetization restriction और पार्टनर मोनेटाइजेशन पॉलिसी डिटेल्स। ठीक, यहाँ पर दिखा रहा है कि आपका जो पार्टनर मोनेटाइजेशन है वो आपका रिस्ट्रिक्ट हो गया है, यानी पार्टनर मोनेटाइजेशन के थ्रू आप काम नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर Page Not Eligible दिखा रहा है। देखिए आपको जो दिखाया था कि पेज पर अगर जहाँ आप कोई काम करते हैं तो Page Not Eligible दिखाएगा। तो यहाँ पर दिखा रहा है कि our technology determined that we can not approve this page right now. ये हमारे टेक्नोलॉजी के सेट किया है कि आपका जो पेज है ये अभी अप्रूव नहीं है, अभी कीप शेयरिंग कंटेंट, आपको ऐसे कंटेंट को शेयर करना होगा जो हमारे पार्टनर मोनेटाइजेशन पॉलिसी को फॉलो करे और अप्लाई अगेन लेटर, और आपको बाद में अप्लाई कर देना है। लेकिन आपको सबसे पहले उससे ऐसे कंटेंट को आपको अप्लाई करना है, ऐसे कंटेंट को अपलोड करना है जो पार्टनर मोनेटाइजेशन के लिए फॉलो करे। तो उसके लिए अपना खुद का कंटेंट एक बनाकर आपको अप्लाई करना है, कंटेंट को अप्लाई कंटेंट को अपलोड करना है, अपलोड करना है और अपलोड करने के बाद ना उसके बाद ही आपको अप्लाई करना है, तो ये ऑटोमेटिक ये ठीक हो जाएगा।